Hello dosto, मेरा नाम ashutosh और आप देख रहे हैं Ash Academy JEE। तो आपको तरफ से रिक्वेस्ट आ रहा था कि भैया एक एक्सपेक्टेड मार्क्स वर्सेस रैंक वाला वीडियो बनाइए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या इस बार एक्सपेक्टेड मार्क्स वर्सेस रैंक रह सकता है COMEDK 2021 में। अभी फ़िलहाल एग्ज़ाम नहीं हुआ है तो हम एक एग्ज़ाम के पहले बना रहे हैं हमारा एक्सपेक्टेड मार्क्स वर्सेस रैंक क्या हो सकता है, और हम एक वीडियो एग्ज़ाम के बाद भी बनाएंगे। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम लोग अपना एक्सपेक्टेशन में लगाने वाला हूं कि क्या इस बार सिनेरियो है उसके अकॉर्डिंग मार्क्स वर्सेस रैंक क्या रह सकता है COMEDK 2021 का। तो इस वीडियो कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों देखिए, हम बात करने वाले हैं एक्सपेक्टेड मार्क्स वर्सेस रैंक के बारे में। मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा कि ये इसमें मैं जो भी बोलूँगा ये अब मेरा खुद का ओपिनियन है, किसी भी दूसरे तीसरे बंदे का ओपिनियन बदल सकता है, किसी भी दूसरे तीसरे बंदे जो है आपको दूसरा कुछ बोल सकते हैं, तो उस पर अगर आपको भरोसा करना है तभी कीजिएगा, वरना ये चीज़ जो है वो चेंज भी हो सकता है। तो मैं सिर्फ एक एक्सपेक्टेशन लगा रहा हूँ क्योंकि आपसे रिक्वेस्ट किया जा रहा था ताकि आपका क्लियर हो सके कि आपको कितना मार्क्स पे कितना रैंक मिल सकता है, आपको कितना मार्क्स टारगेट करना चाहिए। ठीक है, तो हम बात करने वाले हैं expected marks versus rank of COMEDK 2021। ठीक है, हम प्रीवियस ईयर ट्रेंड के बारे में सबसे पहले बात करेंगे और प्रीवियस ईयर ट्रेंड के हिसाब से हम इस ईयर का एक्सपेक्टेड मार्क्स वर्सेस रैंक मैंने बनाया है वो मैं बन, आपको बताऊंगा और मैं आपको इसका पीडीएफ भी देने वाला हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो पहले आप इस वीडियो को देख लो, मैं यहाँ पे सब कुछ सिनेरियो डिस्कस करने वाला हूँ डिटेल में, उसके बाद आप पीडीएफ को डाउनलोड करके रख सकते हो अपने पास या फिर उसको देख सकते हो। ठीक है, देखिए हम सबसे पहले बात करेंगे प्रीवियस ईयर ट्रेंड का। तो प्रीवियस ईयर ट्रेंड में बात करने वाला हूँ मोस्टली 2019 के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ 2019 के प्रीवियस ईयर ट्रेंड था जो मतलब प्रीवियस ईयर मार्क्स कितना मार्क्स पे कितना रैंक बना था। ठीक है, अ, 2019 में। तो अगर बात की जाए प्रीवियस ईयर के बारे में तो कोई एक एक्चुअल डेटा नहीं मिला, नहीं मिलता है इसका COMEDK का कोई मार्क्स वर्सेस रैंक वाला नहीं आता है इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। बट बच्चों की तरफ से जो यहाँ पे रिव्यू दिया गया कि जो प्रीवियस ईयर जो कैंडिडेट्स थे उन्होंने कहीं कहीं अपलोड किया, जैसे क्यूरा हो गया या फिर अलग अदर वेबसाइट्स पे जहाँ पे ट्रस्टेड है वहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक, आप खुद भी चेक कर सकते हैं। तो वहाँ से जो मुझे मिला उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। तो अगर बात कीजिएगा प्रीवियस ईयर का 2019 का, तो वहाँ पर अगर बात कीजिएगा तो 148 मार्क्स पे जो रैंक बना था वो बना था आपको 92 रैंक। ठीक है, वहीं अगर उसके नीचे आइएगा तो 146 पे बना था आपको 211 रैंक और 144 पे मार्क्स पे बना था 160 रैंक। और अगर नीचे हम लोग आते हैं तो 133 पे बना था, अ, 597 रैंक और नीचे अगर आप आइएगा तो 120 पे बना था 1776 रैंक। अ, इधर मैं बात कर रहा हूँ रैंक के बारे में, ठीक है, अ, इधर मैं बात कर रहा हूँ रैंक के बारे में और इधर हमारा हो गया मार्क्स। ठीक है, तो इस बात को आप ध्यान दीजिएगा कि ये हमारा हो गया मार्क्स और ये हमारा हो गया रैंक। और ये 120 के नीचे अगर आप आइएगा तो 114 पे जो मुझे मिल पता चला कि 114 पे 2019 में 2865 रैंक बना था। वहीं बात की जाएगा 80 मार्क्स पे तो 80 मार्क्स पे आपको बना था 16877 रैंक, ठीक है। तो ये हमारा हो गया रैंक वाला और इधर हो गया हमारा मार्क्स वाला। तो देखिए इस हिसाब से हम ट्रेंड निकालेंगे कि इस बार क्या रह सकता है। देखिए अगर फिर से मैं रिपीट करूं तो 142 पे 92 रैंक बना था, मतलब जैसे 150 के अप्रोक्सीमेटली अगर आप रहते हैं 150 या 150 से ज़्यादा, तो आपको टॉप 100 में अगर आप आ जाते हैं। ये तो रहा 2019 का ट्रेंड। 146 पे 211 रैंक आया था और वही बात की जाएगा 144 पे तो आपको 160 रैंक आया था, 133 पे 597। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जैसे ही जैसे ही यहाँ पे कितना ज़्यादा देखिए थोड़ा ही गैप आया, 140 से 130 पे आया तो यहाँ पे सीधा रैंक आपको चला गया 600 पे, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली 600 पे। वहीं जैसे जैसे नीचे आइएगा तो अगर आप 140 के अबव रहते हैं तो आप टॉप 200 500 के अंदर में रहते हैं अकॉर्डिंग टू 2019, ठीक है। 120 पे सेवन सेवनटीन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, वन फोर्टीन पे टू टू एट सिक्स फाइव, तो ये आपको हो गया 2019 का ट्रेंड, ठीक है। अब इसी के अकॉर्डिंग हम लोग जो है इस ईयर का निकालने वाले हैं और सिर्फ इसके अकॉर्डिंग नहीं, हम लोग बहुत चीज़ ध्यान देने वाले हैं, जैसे कि कितने बच्चे अपीयर हो रहे हैं, क्या सिनेरियो है इस ईयर, प्रीवियस ईयर क्या सिनेरियो रहा था, उसको कंपेयर करके, ठीक है। तो ऐसी इजी से नहीं निकलता है, हम लोग बहुत कुछ ध्यान में रखते हैं तभी निकलता है। ये नहीं आप सोचिए कि डायरेक्ट हम बिना मतलब बिना सोचे समझे कुछ भी ऐसे ही बना देते नहीं, ऐसा नहीं होता है। हम लोग बहुत चीज़ों को ध्यान में देते हैं, हम आपके सामने वो चीज़ क्लियर करने वाले हैं किस चीज़ों को हम लोगों ने ध्यान दिया है और उसके हिसाब से मैंने बनाया है ये मार्क्स वर्सेस रैंक वाला पीडीएफ या टेबल आप कह सकते हैं या एक्सपेक्टेशन जो मैंने लगाया है, ठीक है। तो चलिए हम डिस्कस करते हैं कि अभी मैं जो मार्क्स वर्सेस रैंक जो बताऊंगा आपको एक्सपेक्टेड, वो किस सिनेरियो पे मैंने ध्यान दिया है। तो देखिए अगर बात की जाए प्रीवियस ईयर का 2020 का हम बात कर लेते हैं मान लीजिए, ठीक है। 2019 में तो नॉर्मल कंडीशन था, तो नॉर्मल कंडीशन जब रहता है तो इसमें लगभग 70 के बच्चे अपीयर होते हैं, 70,000 बच्चे अपीयर होते हैं, ठीक है। अब इसमें कुछ बच्चे अपीयर होते हैं आर्किटेक्चर वाले भी, कुछ बच्चे अपीयर होते हैं बीटेक के लिए, ठीक है। तो ये डिवाइडेड हो जाता है, इसमें ही इसमें ही डिवाइडेड बच्चे होते हैं 70,000 में। अब बात की जाए 2020 का, तो चूंकि कोविड था, पैंडेमिक था, इसके कारण जो है सिर्फ 43,000 बच्चे अपीयर हुए थे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इन दोनों के बीच में थर्टी थाउजेंड बच्चों का गैप आ गया था, थर्टी थाउजेंड बच्चों का डिफरेंस आ गया था। तो ये बहुत ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस था। तो उसके कारण क्या हुआ था कि 3 राउंड्स होने थे, उसके बाद भी सीट बचा रह गया, तो उसके, उसके बाद एक एक्सटेंडेड राउंड हुआ, फोर्थ राउंड। इसके कारण बहुत सारा बहुत ज़्यादा कट ऑफ नीचे चला गया था। बट नॉर्मली ऐसा होता नहीं है। अब अगर हम बात करें 2021 के बारे में, ये आपको हो गया 2019 का, ठीक है, 2019 या फिर को, कोई भी नॉर्मल सिनेरियो रहता है नॉर्मल कंडीशन में, ठीक है। ये तो हो गया आपको कोविड के कारण, पैंडेमिक के कारण आपको हो गया फोर्टी थ्री थाउजेंड बच्चे अपीयर हुए थे, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा बच्चों को फ़ायदा हुआ था इसमें 2020 में। अब 2021 का बात की जाएगा वहीं, तो यहाँ पे देखिए बहुत चीज़ों को ध्यान में देना होगा। एक चीज़ की आपका जो COMEDK का डेट है वो पोस्टपोन्ड होकर हो गया 14 सितंबर, तो यहाँ पे बच्चों को टाइम मिल गया है, ठीक है, टाइम मिल गया है प्रिपरेशन करने के लिए कि अब वो लोग अच्छा प्रिपेयर कर सकते हैं। अगर बच्चों कुछ बच्चों का प्रिपरेशन अच्छा नहीं है तो वो बूस्टअप कर सकते हैं। तो एक चीज़ ये हो गया।
एक चीज़ ये है कि मेंस हो गया आपको, ठीक है, मेंस जो बच्चे engineering के एस्पिरेंट होते हैं वो मेंस तो जरूर देते हैं, जो बच्चे COMEDK भर रहे हैं वो मेंस ज़रूर देते हैं, चाहे वो उसमें एडमिशन ले या ना ले, ठीक है, उनका वो प्रायोरिटी हो या ना हो, बट वो मेंस ज़रूर देते हैं। तो मेंस हो गया एक, तो आपको मेंस जो है वो लगभग से लगभग हो गया है सारे अटेम्प्ट, और जो है आपको बचे हुए अटेम्प्ट्स भी COMEDK होने तक हो जाएंगे। तो मेंस भी लगभग खत्म हो गया हमारा, उसके बाद VIT का एग्जाम खत्म हो गया, SRM का एग्जाम खत्म हो गया, तो वैसे ही बहुत सारे कॉलेजेस के एग्जाम खत्म हो गए और ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम भी कैंसिल हो गए, ठीक है। तो ट्वेल्थ भी बोर्ड का टेंशन चला गया। तो बच्चों को बहुत ज़्यादा अच्छा मौका मिल गया है प्रिपरेशन करने का। और ये जो सब एग्जाम्स हो गए हैं तो इसके बाद बच्चे क्लियर हो गए होंगे उनका मेंस में कैसा एग्जाम गया है, मेंस में कैसा परसेंटाइल आया है, तो उनको मेंस में लेना चाहिए या फिर V I T S R M का उन्होंने एग्जाम दिया है तो उनको V I T S R M में लेना चाहिए था या नहीं लेना चाहिए था, तो उससे उनको क्लियर हो गया। अब उसके बाद क्या है कि यहाँ पर जो है वो डेट एक्सटेंड कर दिया गया है फॉर्म भरने का, तो फॉर्म भरने का डेट जो है वो एक्सटेंड कर गया है, एक्सटेंड कर दिया गया है। तो इसके कारण जो है बच्चे क्लियर हो गए हैं कि हमने जो है मेंस में इतना परसेंटाइल स्कोर किया है तो मुझे मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो ये क्लियर हो गया। V I T S R M वाले बच्चे भी क्लियर हो गए, तो उसके कारण ये जो बच्चे हैं वो यहाँ पे शिफ्ट करेंगे, ठीक है। तो ये बच्चे शिफ्ट करेंगे यहाँ पे, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़ेंगे, ठीक है, नंबर ऑफ स्टूडेंट बढ़ेंगे यहाँ पे। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट जब बढ़ेंगे तो यहाँ पे कंपटीशन भी थोड़ा राइज होगा, कंपटीशन राइज होगा तो कट ऑफ हाई जाएगा, ठीक है। मार्क्स वर्सेस रैंक यहाँ पे उसमें हाई जाने वाला है, जितना नॉर्मल कंडीशन में रहता है वो उसके हिसाब से थोड़ा हाई रहने वाला है। तो वो मैंने एक्सपेक्टेशन इसी हिसाब से लगाया है। अब देखिए जो ये जो डेट एक्सटेंड हुआ है उसके कारण ऐसे नॉर्मली सेवेंटी थाउजेंड बच्चे अपीयर होते हैं, जो भले ही last year forty thousand three thousand बच्चे अपीयर हुए थे, बट पिछले बार क्या था कि बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब था, ठीक है, और उस टाइम उतना ज़्यादा प्रिपरेशन नहीं था। इस टाइम क्या है कि उतना गवर्नमेंट ने उतना प्रिपेयर कर रखा है, एस ओ पीज़ वगैरह, और COMEDK ने भी अपना कुछ ना कुछ प्रिपरेशन किया होगा कोविड के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस बार फोर्टी थाउजेंड बच्चे, थ्री थाउजेंड बच्चे नॉर्मल नहीं अपीयर होंगे, उससे ज़्यादा अपीयर होंगे। तो हम मान के चलते हैं, मान लीजिए नॉर्मल में सेवेंटी थाउजेंड बच्चे अपीयर होते हैं और इस बार जो है बच्चों को थोड़ा टाइम मिला है डिसाइड करके फॉर्म भरने का, क्योंकि जुलाई तक, जुलाई के एंड तक फॉर्म भरना है, तो अभी भी डेट है, अभी भी टाइम है बच्चों को फॉर्म भरने के लिए। तो यहाँ पे बच्चे क्लियर होकर फॉर्म भरेंगे और बच्चे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़ेगा। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अगर बढ़ता है तो हम मान के चलते हैं कि maximum to maximum eighty to ninety के बच्चे अपीयर हो सकते हैं इस ईयर, ठीक है। इस बार इस नंबर को आप ध्यान दीजिएगा, इसी नंबर से एक्सपेक्टेशन लगाया जा सकता है मार्क्स वर्सेस रैंक का और कट ऑफ का। तो हमने मान के चला है एट्टी थाउजेंड बच्चे यहाँ पे अपीयर होंगे, एट्टी टू नाइन्टी थाउजेंड मान के चलते हैं एट्टी थाउजेंड बच्चे अपीयर होंगे, क्योंकि देखिए ज़्यादा भी डिफरेंस नहीं आता है, उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। ये जो कुछ कुछ बच्चे आएंगे बट उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। तो नॉर्मल कंडीशन में सेवेंटी थाउजेंड, तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर ऐड हुए बच्चे तो एट्टी थाउजेंड नाइन्टी थाउजेंड बच्चे अपीयर होंगे, तो इतना बच्चे अपीयर होंगे। अब दूसरा चीज़ ये मैंने बताया कि टाइम मिल गया बच्चों को प्रिपरेशन करने का, वो डिसाइड कर लिए हैं तो उसका कारण फॉर्म भर दिया, ठीक है, तो उसका नंबर ऑफ स्टूडेंट बढ़ गया।
अब टाइम मिल गया तो प्रिपरेशन उनका अच्छा हो जाएगा, तो प्रिपरेशन अच्छा हो जाएगा तो वो एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करेंगे। यहाँ पे जो है एग्जाम बहुत ज़्यादा ईजी होता है, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये एग्जाम जो है बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। अगर जिन बच्चों का अच्छा प्रिपरेशन रहता है, थोड़ा भी अच्छा प्रिपरेशन रहता है, मेंस के लेवल का रहता है, तो वो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, ठीक है, बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है बेसिक्स का खेल होता है और स्पीड का खेल होता है। अगर बच्चे अच्छा से प्रिपेयर कर लिए हैं और उनका स्पीड अच्छा है तो बहुत अच्छा मार्क्स स्कोर करते हैं, क्योंकि नॉन नेगेटिव मार्किंग होता है और बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उससे बहुत अच्छा मार्क्स आता है। इवन आप देखिए कि बहुत सारे दोस्त आपके जो अपियर होंगे उनका आपसे ख़राब है पढ़ने में, बट वो ज़्यादा क्वेश्चन तुक्का मार के आएंगे, गेस मार के आएंगे, फिर भी उनका मार्क्स ज़्यादा आएगा। तो ये यहाँ पे होता है, तो इस बात का ध्यान देना है आपको, ठीक है। एग्जाम्स ईजी होता है, बहुत ज़्यादा ईजी होता है, don't worry. आपको लग रहा होगा अभी कि बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ईजी एग्जाम होता है बहुत ज़्यादा, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूँ ईजी एग्जाम होता है, तो इसके कारण जो है प्रिपरेशन करने का ही बच्चों को टाइम मिल गया है, तो ये कंपटीशन बढ़ाएगा। अब देखिए इन दोनों चीज़ को हम लोग ध्यान में रखेंगे कि eighty thousand to ninety thousand बच्चे अपियर होंगे और कंपटीशन थोड़ा हाई रहेगा, ठीक है। तो अब इन दोनों के हिसाब से हम लोग अब यहाँ पे देखते हैं एक्सपेक्टेड 2021 का मार्क्स वर्सेज रैंक। तो देखिए मैंने यहाँ पे बना दिया है एक्सपेक्टेड 2021 का मार्क्स वर्सेस रैंक। यहाँ पे आप इसको पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिएगा, बट पहले एक बार देख लीजिए। मेरे हिसाब से जो है यहाँ पे 160 मार्क्स से ज़्यादा अगर आप लाते हैं तो आपको यहाँ पे वन टू हंड्रेड रैंक के बीच में आ सकते हैं। तो अगर आप 141 से 160 मार्क्स के बीच में लाते हैं तो आपको टॉप 500 के अंदर में आ सकते हैं। बात की जाए 130 टू 140 मार्क्स के बीच में अगर आप लाते हैं तो 500 टू 1000 रैंक के बीच में आप आ सकते हैं। मतलब टॉप 1000 रैंक में आने के लिए आपको इस बार जो है मेरे हिसाब से 140 मार्क्स से ज़्यादा लाना पड़ सकता है। वहीं अगर बात करें थाउजेंड से सेवनटीन रैंक के बीच में लाने के लिए तो आपको 120 से 129 मार्क्स लाना पड़ेगा। 110 से 119 मार्क्स लाते हैं अगर आप तो 1701 से 3200 तक रैंक रह सकता है आपका। वहीं बात कीजिएगा 100 से 109 मार्क्स आप लाते हैं, मतलब 110 तक आप मार्क्स लाते हैं तो 5500 के अंदर में आप रह सकते हैं। 99 मतलब 100 तक अगर आप मार्क्स लाते हैं, 100 या 100 से ज़्यादा आप लाते हैं तो आपको जो है 5500 से लेकर 10,000 तक आप रह सकते हैं। 80 टू 89 के बीच में अगर बात कीजिएगा तो आप 10,001 से लेकर 15,000 के बीच में रह सकते हैं। बात कीजिएगा 70 टू 79 मार्क्स के बीच में तो आप वहाँ पे 15,000 से 25,000 के बीच में रह सकते हैं। तो यहाँ पे 60 टू 69 मार्क्स अगर आप लाते हैं तो मेरे हिसाब से आप 36,000 के अंदर में लाई कर सकते हैं कहीं। अगर बात कीजिएगा 50 टू 55 59 मार्क्स मतलब 50 टू 60 मार्क्स के बीच में अगर आप लाते हैं तो 36,000 टू 45,000 मार्क्स के रैंक के बीच में आप रह सकते हैं। 40 टू 40 49 मतलब 50 तक आप मार्क्स लाते हैं तो आपको जो है वो 45,000 टू 50,000 मार्क्स के रैंक के बीच में रह सकते हैं, कहीं ना कहीं लाई आप करेंगे। अब उसके बाद 40 से नीचे मार्क्स अगर आप लाते हैं तो आपको 50,000 से ज़्यादा रैंक बनेगा इस बार, बनने का चांस है इस बार। ये मेरा एक्सपेक्टेशन हुआ कि ये आपको रह सकता है मार्क्स वर्सेस रैंक इस ईयर कितने मार्क्स पे कितने रैंक बन सकते हैं। इसके अलावा जो है ये चेंज भी हो सकता है, हम एक एग्जाम होने के बाद भी बनाएंगे जिसमें पता चलेगा हमें कि कंफर्म कितने बच्चे अपीयर हुए, कंपटीशन कैसा रहा, पेपर कैसा रहा, उसके हिसाब से उसके हिसाब से एक हम फाइनल एक्सपेक्टेड Marks VS Rank बनाएंगे। ये आपको इनिशियल वाला हो गया, ये चेंज भी हो सकता है, मैं बार बार बोल रहा हूँ ये चेंज भी हो सकता है, ठीक है। बट मेरे हिसाब से जो कंपटीशन इस बार रहने वाला है उसके हिसाब से यही रहने वाला है आपका। तो देखिए अगर आपको मैं बोलूँ Safe score कितना रह सकता है, एक मैं बार सेट कर दूँ Safe score के लिए, तो आपको जो है 110 के प्लस रहना चाहिए, ठीक है। इतना अगर आप रहते हैं तो आपको 3000 के अंदर में रैंक आ जाएगा मेरे हिसाब से। उसके बाद जो है इस Marks VS Rank के हिसाब से मैंने जो बनाया है उसके हिसाब से, और अगर आप इतना लाते हैं, इतना रैंक तक लाते हैं, तो आपको टॉप 10 में टेक ब्रांच, टॉप 10 कॉलेज में टेक ब्रांच मिल सकता है आराम से, ठीक है। तो इतना आप Safe score मान के चलिएगा 110 प्लस, ठीक है। Safe score आप मान के चलिएगा, Safe score मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, आ, Safe score यहाँ पे आपको रहेगा Safe score 110 प्लस, ठीक है। 110 मार्क्स से ज़्यादा आप रखिएगा, ठीक है। अब ज़्यादा बेहतर आपको लाना है तो 150 प्लस रखो, ठीक है। टॉप 100 के अंदर में रहना है तो 150 प्लस, टॉप 100 के लिए तो आपको 150 प्लस लाना ही पड़ेगा मिनिमम टू मिनिमम, ठीक है। बट इस बार लग रहा है वो 160 प्लस रह सकता है, ठीक है। वो देखेंगे कैसा रहता है कैसा नहीं रहता है। तो यही हमारा एक्सपेक्टेड Marks VS Rank था, इसका पीडीएफ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो I hope इसके बाद आपका डाउट क्लियर हो गया कि क्या हमें Safe score लेके चलना चाहिए, क्या एक्सपेक्टेड Marks VS Rank रह सकता है इस ईयर। अगर आपको इसके अलावा कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन बता सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको कोई और सजेशन चाहिए, कोई और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन बता सकते हैं, और मुझे आप इंस्टा पे डीएम कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टा पे जाकर फॉलो कीजिए, मैं आपके सारे मैसेजेस, सारे डाउट्स को खुद क्लियर करता हूँ, खुद रिप्लाई करता हूँ। तो एक बार जाके इंस्टा पर जरूर फॉलो कर लीजिएगा। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है किसी और वीडियो में। Thanks for watching.